मैं मन्जू एक बार फिर से वेलकम है आपका अपने यूटूब चैनल मन्जू की बगिया में फ्रेंड्स जैसा की आप यह देख रहे हैं मैक्सकन पिटूनिया का प्लांट है देखिए इस समय इसमें फ्लावरिंग हो रही है इसमें काफी फ्लावर और बर्ड आये हुए हैं इसके फूल देखिए सेम तू सेम पिटूनिया की ही तरह दिखते हैं फूल छोटे जरूर होते हैं पर बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं आज हमने सोचा अपने इस मैक्सकन पिटूनिया को आप से शेयर करते हैं और आप भी इसको अपने गार्डन में एड़ करिए एक ब फ्रेंट्स यह हमारा तीन साल पूराना प्लांट है हम इसको नर्सरी से लाकर के अपने हमने गार्डन में लगाया था हमारा गार्डन जो की टेरेस पे है देखिए यह फुल सन में रहता है फिर भी यह बहुत अच्छी ग्रोध कर रहा है वैसे तो यह गर्मियों का प्लांट है आप इसको लगाने के बाद 4-5 घंटे की धूप में रखिएगा और लगाने के लिए आप इसको एक अच्छी सी पॉटिंग मिक्स बनाइए जो वेल्डरेन होनी चाहिए लगाने के लिए आप इसको किसी में भी लगा सकते हैं या पॉट में लगाना चाहें पॉट में अबी है आप दिखाएंगे देने लाइट कलर के फ्लावरिंग होती है और उसमें डार्क लह एते हैं जो टार्क परफल कलर के है आप का प्रेंट्स आप इसको कटे और इसके बीजों से इसली ही लगा सकते हैं यह बीजों और कट dil्यों से लगने वाला प्लांट है यापित इसका लगाएंगे अपने गार्डन में और जब इसके बीच जड़ेंगे तो कई प्लांट त्यार होंगे और यदि आप इसको चाहें तो कटिंग से भी बहुत आसानी से अपने गार्डन में एक से अने कर सकते हैं इसको प्रॉपर धूप मिलनी चाहिए तभी ये फ्लारिंग करेगा फ्रेंट्स बहुत ही खूब फूरत प्लांट है आप इसको अपने गार्डन में जरूर लगाईएगा पानी इसको आप समय समय से दीजिए ओवर वाटरिंग मत करिएगा ओवर वाटरिंग इसको नहीं पसंद है ओवर वाटरिंग से इसकी जड़ें खराब हो जाती है जिससे पौधा मर भी सकता है तो आप इसके वाटरिंग का ध्यान रखें आप इसमें किसी भी तरह का कमपो नहीं है यह और भी अच्छी फ्लावरिंग करेगा और इसमें थोड़ा मिली बग का अटेक होता है उससे आप सावधान रहें इसमें मिली बग लगने से पहले ही कीट नाशक दवा का छुड़काओ करें जिससे आपका पौधा स्वस्त रहेगा तभी अच्छी फ्लावरिंग करेगा आइए मापको अपना दूसरा प्लांट दिखाते हैं जो हाइबरेड वराइटी का है और उस पे डार्क परपल कलर के फ्लार आते हैं यह हमारा हाइबरेड वराइटी का मैक्सिकन पिटूनिया है देखी इसके फूल थोड़े बड़े भी आते हैं और यह थोड़ा दार्क परपल पे हैं फ्रेंड्स फूल कोई सा भी हो जब वो अपने खिलने की पोजिशन में आता है तो काफी सुन्दर लगता है और एक अच्छे गार्डनर की यही पहचान है कि उसे सभी फूलों से प्यार होता है और वो सभी तरह के फूल अपने गार्डन में आड़ क ही है देखिए कल्यों से यह भरा हुआ है जब यह पूरे प्लांट में फ्लावर आएंगे तो आप सोचिए कितना सुन्दर लगेगा और कितना खुबसूरत लगेगा फ्रेंड्स यह हमारा हाइब्रेड मैक्सकन पिटूनिया है तो आप पिटूनिया के प्लांट को अपने गार्डन में लगा देंगे तो फिर इसकी आप छुटी-छुटी बाते जो है उनकी केर करेंगे तो यह आपके गार्डन से कभी भी दूर नहीं होगा फ्रेंड्स यह हमारी छोटी सी वीडियो थी मैक्सकन पिटूनिया पर जो हमने आप से शेयर किया कि आप भी इसको अपने गार्डन में लगाईए तो अगर हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करिएगा शेयर करिएगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा ओके फ्रेंड्स बाई